Hello, good morning friend, welcome to Jamuni Lal online class. विश्व इतिहास के खंड में इसके पूर्व हमने चीन की क्रांति के संबंध में साम्यवादी पार्टी के उत्थान और प्रशासन के बारे में आज पढ़ेंगे। इसके पूर्व हमने पढ़ा था चीन में कुओमिंतांग पार्टी के उत्थान और उसके विकास के बारे में। तो चलिए आज हम पढ़ते हैं माओ जेडोंग और चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के बारे में। 1921 में जब कम्युनिस्ट पार्टी का गठन हुआ, आरंभ में यह विचारकों की पार्टी थी और इसके पास थोड़ी सैन्य शक्ति थी, जिसके कारण इसे कुओमिंतांग पार्टी को सहयोग करना पड़ा। माओ जो कि संपन्न किसान के बेटे थे, उन्होंने शिक्षा की ट्रेनिंग ली और फिर बीजिंग चले गए, जहां वो एक विश्वविद्यालय से जो मार्क्सवाद के अध्ययन का केंद्र था, में लाइब्रेरियन के पद पर कार्य करने लगे। बाद में वह अपने गृह प्रांत हुनान वापस आ गए, जहां उन्होंने ट्रेड यूनियन और किसान सभाओं के संगठनकर्ता के रूप में अपना नाम कमाया। कुओमिंतांग पार्टी से संबंध विच्छेद होने के बाद कम्युनिस्ट पार्टी की नीतियों को उन्होंने विकसित किया और उन्होंने शहरों में मजदूर क्रांति करने की अपेक्षा गांव में किसानों के नेतृत्व में क्रांति पर बल दिया। चूँकि शहरों में कुओमिंतांग पार्टी के प्रभाव में कई मजदूर क्रांतियां पूर्व में सफल नहीं हो पाई थी। 1931 में जब उन्हें पार्टी की केंद्रीय कार्यकारी समिति का अध्यक्ष चुना गया, तब से वे चीनी साम्यवाद के वास्तविक नेता के तौर पर उभर कर आए। माओ और उनके समर्थक च्यांग के साम्यवादियों के पूर्ण उन्मूलन कार्यक्रम से किसी तरह बचते हुए हुनान और क्यांगसी प्रांत के पहाड़ी क्षेत्रों में चले गए, जहां उन्होंने लाल सेना का निर्माण बड़े पैमाने पर किया। 1934 के आरंभ में जब कुओमिंतांग पार्टी की सेना ने माओ के केंद्र को घेर लिया तो माओ ने दूसरा केंद्र बनाने का फैसला किया और अक्टूबर 1934 में एक लाख साम्यवादियों ने लॉन्ग मार्च किया, जो चीन के इतिहास में यादगार है, जिससे उन्होंने 600 मील की यात्रा मात्र तीन सौ अड़सठ दिनों में की। उस समय के तत्कालीन पत्रकार एडगर स्नो का वर्णन है कि इस दौरान 18 पर्वत श्रेणियाँ 24 नदियाँ उन्होंने पार किया। 12 विभिन्न प्रांतों से गुजरे, बासठ शहरों पर कब्जा किया और 10 प्रांतों के वारलॉर्ड की शक्ति को समाप्त किया। इसके साथ साथ सरकार की सेना से भी युद्ध करते रहे और बच बच कर आगे बढ़ते रहे। मात्र 2000 साम्यवादी ही सेंसी प्रांत के येन्नान तक पहुँच पाए और जहाँ उन्होंने एक नए केंद्र की स्थापना की। माओ ने सेंसी और कांसू प्रांतों पर नियंत्रण स्थापित कर लिया। अगले दस वर्षों के दौरान साम्यवादियों ने जहाँ लगातार जन समर्थन हासिल किया, वहीं च्यांग काई-शेक और कुओमिंतांग पार्टी ने अपनी लोकप्रियता धीरे धीरे खो दी। अब आते हैं माओ और साम्यवादियों द्वारा लोकप्रियता हासिल करने के क्या कारण थे। पहला कि कुओमिंतांग पार्टी सरकार की अकुशल नीतियाँ और भ्रष्टाचार। उन्होंने बहुत थोड़े सुधार किए और अधिकांश समय उद्योगपतियों, बैंकर्स, पूंजीपतियों के लाभ के लिए काम किए तथा कोई प्रभावी कार्य जन समर्थन को हासिल करने के लिए नहीं किया और जिसका फायदा माओ को मिला। दूसरा, फैक्ट्री की स्थितियों में बहुत थोड़े सुधार हुए। कानून होने के बावजूद बाल श्रम कपड़ा मिलों में चलता रहा। निरीक्षकों को बड़ी मात्रा में घूस मिलता था और च्यांग काई-शेक खुद अपने समर्थक उद्योगपतियों का बचाव करके करते रहते थे। तीसरा है, कृषकों की गरीबी को हटाने के लिए कोई कार्य नहीं किया गया। 1930 के दशक के आरंभ में सूखा और खराब फसलों की वजह से ग्रामीण क्षेत्रों में जब अकाल पड़ गई, उसी समय कालाबाजारियों ने अपने फायदे के लिए बड़ी मात्रा में चावल और गेहूँ शहरों में जमा कर लिया। इसी के साथ उच्च कर प्रणाली और बेगार की समस्या भी चरम पर थी, जबकि इसके विपरीत भूमि नीति को साम्यवादी कब्जे वाले क्षेत्रों में अपनाई जा रही थी, जो कि किसानों को ज़्यादा आकर्षक लगा। दक्षिणी चीन में उन्होंने भूमिपतियों से जो ज़मीन कब्जा किया, वह किसानों में पुनः बंटवारा कर दिया गया। साथ ही जापान के साथ युद्ध में थोड़े समय के लिए सहयोग काल के बाद साम्यवादियों ने जो नीति अपनाई, उसके तहत गरीब से गरीब व्यक्ति के पास भी भूमि का एक छोटा टुकड़ा मिल गया। इस नीति से साम्यवादियों को छोटे भूमिपतियों के साथ किसानों का भरपूर समर्थन प्राप्त हुआ। चौथा है, कुओमिंतांग पार्टी ने जापान का प्रभावी प्रतिरोध नहीं किया।
और यह एक निर्णायक कारण था साम्यवादियों की लोकप्रियता का। 1931 में जब जापानियों ने मंचूरिया पर कब्जा कर लिया और वे उत्तरी चीन के अन्य पड़ोसी इलाकों को नियंत्रण में लेना चाहते थे, च्यांग ने जापानियों का प्रतिरोध करने की अपेक्षा साम्यवादियों के दमन के कार्यक्रम को अधिक महत्वपूर्ण समझा और माओ पर सेंसी में आक्रमण किया। यहाँ एक महत्वपूर्ण घटना के तहत उनके अपने सैन्य दल की एक टुकड़ी ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया, जिसमें अधिकांश मंचूरिया के लोग थे जो चाहते थे कि जापान का प्रतिरोध पहले किया जाए। और अंततः साम्यवादी झाओ एन लाई सियान में उनसे मिलने आए तो एक नए सहयोग समझौते पर सहमति व्यक्त की गई, जिसके तहत दोनों मिलजुल कर जापान के आक्रमण का प्रतिरोध करेंगे। नए दल ने साम्यवादियों को अधिक फायदा पहुंचाया। कुओमिंतांग के कैंप पर कब्जा कर लिया गया, जबकि साम्यवादियों का सेंसी बेस सुरक्षित रहा। जब जापान के साथ पूर्ण रूप से उन्नीस सौ सैंतीस में युद्ध आरंभ हुआ तो कुओमिंतांग पार्टी शीघ्र ही पीछे हट गई और अधिकांश पूर्वी चीन पर जापानी सेना का अधिकार हो गया और च्यांग को पश्चिम में पीछे हटना पड़ा। इसने साम्यवादियों को, जिन्होंने सेंसी की रक्षा सफलतापूर्वक की थी, अपने आप को राष्ट्रवादी गुट साबित करने में बहुत मदद की और तत्पश्चात साम्यवादियों ने गुरिल्ला युद्ध का नेतृत्व कर उत्तरी चीन में अपना प्रभाव स्थापित कर लिया। इससे उनका जन समर्थन किसानों और मध्यम वर्ग में भी बढ़ता गया, जबकि उन्नीस सौ सैंतीस में कुओमिंतांग के पास पाँच बेस कैंप और 12 मिलियन लोगों पर नियंत्रण था। वहीं 1945 में 12 बेस कैंप के साथ 100 मिलियन लोगों पर उनका नियंत्रण साम्यवादियों का हो गया। साम्यवादियों की विजय ऐसे ही नहीं हुई, उसके पीछे कार्यकुशलता और दूरदर्शिता शामिल थी। 1945 में जब जापान अंतिम रूप से हार गया तो कुओमिंतांग पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी निर्णायक युद्ध में जुट गए। अमेरिका को आशा था कि च्यांग इस संघर्ष में विजयी होंगे। अमेरिका ने कुओमिंतांग पार्टी को जापान के कब्जे वाले क्षेत्रों को अपने कब्जे में रखने में मदद दी, केवल मंचूरिया को छोड़कर, क्योंकि वह द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के कुछ ही दिन पहले रूस के कब्जे में चला गया था। यहाँ रूस ने कुओमिंतांग पार्टी के प्रसार को रोक दिया और कम्युनिस्ट पार्टी के गुरिल्ला युद्ध को सहयोग देने लगा। धीरे धीरे कम्युनिस्ट पार्टी की सेना इतनी बड़ी हो गई कि वह सीधे कुओमिंतांग पार्टी को चुनौती देने लगी और अंततः च्यांग को अपनी बची खुची सेना के साथ ताइवान भागना पड़ा।
अपार जन समर्थन, किसानों को भूमि वितरण, करों का उन्मूलन, साम्यवादी सेना का अनुशासित होना, इन ये ऐसे कारण थे जिससे साम्यवादियों को चीन की क्रांति में सफलता मिली, जबकि दूसरी ओर कुओमिंतांग पार्टी का शासन उस टाइम अकुशल एवं भ्रष्ट था। इसमें अधिकांश अमेरिकी सहयोग के पदाधिकारी थे। यहाँ के पदाधिकारी ज़्यादातर नोट छापकर युद्ध के खर्चों को चलाने में विश्वास करते थे और जिस कारण चीन की अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति की स्थिति आ गई थी। च्यांग ने हिटलर की तरह अपनी सेना को पीछे लौटने का आदेश देने से इनकार कर दिया था और इस कारण जापान के साथ युद्ध में उसे समर्पण करना पड़ा। अंतिम रूप से कम्युनिस्ट पार्टी के नेता माओ, झाओ एन लाई आदि ने कुओमिंतांग की कमजोरियों से फायदा लेने में बखूबी सफल हुए। साम्यवादी जनरल लिन बियाओ, चू ते और चेन ई ने अपनी सेना को सावधानीपूर्वक संगठित किया और चीन पर अपना कब्जा मजबूती से प्राप्त कर लिया। अब आते हैं चीन क्रांति के क्या परिणाम हुए या चीन में इस क्रांति का क्या महत्व है। चीन में साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई। दक्षिण पूर्व एशिया के देशों को पूंजीवादी आक्रमणों के विरुद्ध सक्रियता सहाय सहायता मिली तथा यह कोरिया और वियतनाम को अपने पक्ष में करने में सफल रहा। दुनिया को की सबसे बड़ी जनसंख्या वाले देश में समानता के सिद्धांत के आधार पर साम्यवादी सिद्धांत लागू किया गया। माओ ने अपने, माओ जो कि अपने आप को शिक्षक ज़्यादा कहलाना पसंद करते थे, उन्होंने मार्क्सवाद लेनिनवाद को चीन की ठोस परिस्थितियों के अनुसार ढाला और रूढ़िवादी होने के बजाय चीन की स्थिति के अनुसार साम्यवाद को यहाँ स्थापित किया। नेतृत्व का आधार उनका मजदूर वर्ग था, राष्ट्रीय पूंजीपति वर्ग भी बना। इस प्रकार चीन में एक नई नव जनवादी क्रांति हुई। माओ को गुरिल्ला युद्धों का वैज्ञानिक तकनीशियन का विशेषज्ञ माना जाता था। लॉन्ग मार्च के दौरान उनका नेतृत्व चीनी साम्यवाद पर स्थापित हुआ। जापानी युद्ध के तथा च्यांग के विरुद्ध राष्ट्रीय युद्ध के समय कभी दो कदम आगे और कभी दो कदम पीछे हटने की नीति ने उन्हें लगातार सफलता प्रदान की। करों के सिद्धांत के अनुसार सर्वहारा सांस्कृतिक क्रांति का आह्वान माओ की सफल सफलता में थोड़ा आलोचना का बिंदु बनता है।
परंतु नीचे से सत्ता पर कब्जा करने के सिद्धांत पर चलते हुए माओ ने सत्ता पर मेहनत कश लोगों का कब्जा स्थापित करने में सफलता प्राप्त की। पर सत्ता का ऊपर के लोगों पर कब्जा न हो जाए, इसलिए बाद में केंद्रीय कार्यालय पर बमबारी करो के सिद्धांत के अनुसार सर्वहारा सांस्कृतिक क्रांति का आह्वान किया। माओ ने अंतर्विरोधों के बारे में, व्यवहार के बारे में जैसे दार्शनिक और सामान्य लोग के कम ही विचार मिलते हैं। पार्टी के अंदर भी संघर्ष चल, चलते हुए भी अपनी गलतियों को स्वीकार करते हुए भी माओ ने चीन में समाजवाद का निर्माण किया। धन्यवाद।